لو نشاهد يعني لو نشاهد هذا الجانب.
الأشعار بالليل
جزءا من المتطلبات الدفاعية.
साथियों, आज का हमारा वीडियो तीन हिस्सों में होगा। थोड़ा लंबा होगा, लेकिन बहुत खास होगा। पहले हिस्से में हम फिलिस्तीन बच्चे का बयान सुनेंगे, दूसरे हिस्से में अबू उबैदा के बयान को अपनी भाषा में सुनेंगे, तीसरे हिस्से में यमन के हौथियों और तीसरे वर्ल्ड वॉर की शुरुआत पर बात करेंगे। फिलिस्तीनी बच्चा कह रहा है, हम हार नहीं मानेंगे, हम जीतेंगे या हम शहीद होंगे, और ये मत सोचो कि ये हमारा खात्मा है। हमारा रोल मॉडल सलाउद्दीन अय्यूबी है, हम हथियार नहीं दे लेंगे, हम जीतेंगे या मरेंगे। हम फिलिस्तीनियों से अल्लाह का वादा है, जीत हमारा मुकद्दर है।
ولتعلم الأجيال بذلك المقال ولتنقفت في الحال لتقتل الأسود. فليذكر التاريخ أعداد الصواريخ تقتل الأطفال وتدمر البيوت. فليذكر ولتحكي الأيام خيانة الحكام وتآمر النظام كأنها القرود وكتائب القسام تأبى الاستسلام تسير للأمام كأنها الرعود. أعدادها كثيرة أفكارها منيرة في قلبها بصيرة سلاحها الصمود. فهيا يا أخوان نسير للأمام في جنة العدنان لنلحق الوفود. دماؤنا زكية نفوسنا أبية أرواحنا هدية لله المعبود. سلاحنا الإيمان الصبر والسلوان وندعو الرحمن أن يقبل الجهود.
ज़ायनिस्ट यूनिट इजराइल के पास उनके लिए कोई सिक्योरिटी या कॉन्ट्रैक्ट नहीं है। अब वे गजा में उन्हें कुचले जाने, उनके मुर्दार फौजियों के बॉडी पार्ट्स बिखेर दिए जाने और उनकी गाड़ियों, टैंकों को तबाह कर दिए जाने के बाद युद्ध विराम की मांग कर रहे हैं। अबू उबैदा ने कहा, युद्ध बंद किए बिना और गाजा से फौज को वापस बुलाए बिना कैदियों की अदला बदली नहीं होगी। इतिहास याद रखेगा कि एक टैंक या विमान के बिना एक प्रतिरोध आंदोलन यूरोप और अमेरिका सहित एक कब्जे वाले राज्य को हासिल करने में कामयाब था। साथियों, SD24 के इंटेलेक्चुअल ऑडियंस, कल अबू उबैदा ने एक बयान जारी किया। हम अबू उबैदा का वीडियो यहाँ अपलोड नहीं कर सकते। अबू उबैदा के बयान, जंग की वीडियो या फिलिस्तीन समर्थन में प्रोटेस्ट प्रसारण के लिए यूरोप ने दुनिया के सबसे अमीर शख्स एलोन मस्क के ट्विटर यानी एक्स की जांच शुरू कर दी है। यूट्यूब ने भी कई चैनल को डिलीट कर दिया है। अबू उबैदा ने कहा, इजराइल अमेरिका चाहता है कि हम बिना दिमाग, कान या आंखों के सिर बने। वे चाहते हैं कि हम गुलामों की तरह रहें। वे चाहते हैं कि हम उनका सुनें, उनके फर्माबरदार बनकर रहे। इजराइल, अमेरिका, यूरोप की यही उम्मीदें हैं। लेकिन जाहिल और बेवकूफ़ लोगों के सामने लोगों और कायनात के रब इटर्नल सब्जेक्शन को हम दांव पर नहीं लगाएंगे। हम ईमान वाले नबियों की नस्ल है, क्या वे इतिहास नहीं पढ़ते?
इस बयान से फिलिस्तीनी लोगों में जोश भर दिया है। आगे अबू उबैदा कहते हैं, अल्लाह की मर्जी है, जीत करीब है और कल हम इसे जल्द ही देखेंगे। यह वजूद का युद्ध है, सीमाओं का युद्ध नहीं। इजराइल में नेतन्याहू के खिलाफ चल रहे विरोध प्रदर्शन और चारों तरफ से इस्तीफे की मांग और दुनिया भर से वॉर क्रिमिनल से नवाजे जाने के बाद इजराइल ने युद्ध विराम करके अपने कैदियों के बदले हमास की हर शर्त को मानने, इजराइल की तरफ से की जा रही टेम्परेरी सीजफायर की कोशिश एक्टिविटीज़ को देखते हुए अबू उबैदा ने कहा, नेतन्याहू हमको बेवकूफ़ समझा क्या? अब हमें ह्यूमैनिटेरियन सीजफायर या किसी भी तरह के युद्ध विराम यानी सीजफायर की ज़रूरत नहीं है। गाजा के लोग भी यही चाहते हैं और वहाँ हर कोई इस पर सहमत है। जहाँ तक टेम्पोरेरी एनेस्थीसिया का सवाल है, वे अब बेकार हैं। हर कोई अपने घर लौटना चाहता है, भले ही वे पूरी तरह तबाह हो चुके हों। हर कोई मलबे पर और अपनी ज़मीन पर तंबू गाड़ लेगा और अमन की ज़िंदगी जीता रहेगा। इजराइल जब तक फ़िलिस्तीन को आज़ाद नहीं करेगा, न अब युद्ध विराम होगा, न युद्ध रुकेगा। अबू उबैदा ने आगे कहा, अमेरिका दस मुल्कों को इकट्ठा कर ले या सारे सुरंगों में पानी भर दे, हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। हम किसके साथ लड़ रहे हैं और दुश्मन कितना घटिया है सब कुछ जानते हैं और हर तरह की तैयारी से मैदान में उतरे हैं। तीसरे वर्ल्ड वॉर की शुरुआत। अमेरिका ने यमन के खिलाफ कल बनाए हुए ग्यारह मुल्कों के गिरोह की फौज को आज लाल समुंदर में उतरना शुरू कर दिया है। उधर यमन भी युद्ध के लिए पूरी तरह से तैयारी कर भूखा है। अगर लाल समुंदर में जंग की शुरुआत होती है तो समझ लेना तीसरे वर्ल्ड वॉर की शुरुआत हो चुकी है। जैसे ही लाल समुंदर में युद्ध होता है तो उधर रूस एंड चाइना भी इस युद्ध में शामिल होगा। कोरिया भी इसी के इंतजार में है। अमेरिका और यूरोप तो चाहता ही है कि युद्ध हो। लेबनान, जॉर्डन, तुर्की समेत मिडिल ईस्ट भी इस जंग में कूदेगा और ये जंग आने वाले वक्त के लिए सारी दुनिया मुश्किलों से घिर जाएगी। एंशंट फिलोसोफर हेराक्लिटस ने कहा था, आप एक ही नदी में दो बार कदम नहीं रख सकते, न तो आप और न ही नदी एक जैसी होंगी। ये बात अरब जानते हैं कि दुनिया बदल गई है, न अरब 1973 की तरह है और न कोरोना के बाद पश्चिमी देश या अमेरिका है। अरब तेल पर पाबंदी नहीं लगाएंगे क्योंकि अभी यूरोप में रूस यूक्रेन युद्ध चल रहा है और चीन ग्लोबल पावर बन गया है। दोनों देश चीन और रूस तेल पर डिपेंड है। अगर यमन के हौथियों ने एक महीने से ज़्यादा गल्फ ऑफ एडन में क्राइसिस बनाकर रखा तो दुनिया की इकॉनमी को कोरोना काल से भी बड़े मुश्किलों का सामना करना होगा।
इसराइल और प्रतिरोधी ताकतों के खून खराबे के बीच गजा से एक हज़ार मील की दूरी पर एक नया ग्लोबल क्राइसिस सामने आ गया है। इसलिए कोरोना के बाद फिर ग्लोबल इकोनॉमी बर्बादी की तरफ बढ़ गई है। फिलिस्तीन में हो रहे नरसंहार को रुकवाने के लिए यमन के हौथियों ने आधुनिक हथियार से लैस होकर ग्लोबल शिपिंग को लाल समुंदर में जाने से रोक दिया है। पंद्रह दिसंबर के बाद से दुनिया की पांच सबसे बड़ी container company C M A C G M, Hapag Lloyd, Maersk और एम एस सी ब्रिटेन की तेल कंपनी ब्रिटिश पेट्रोलियम ने लाल सागर में अपनी सेवाएं निलंबित कर दी हैं। लाल सागर के लिए जो गठबंधन बना है उसमें बहरीन पश्चिम के एजेंडे के मुताबिक ठीक ठाक फिट है। बहरीन में शिया मुस्लिम ज़्यादा हैं, जबकि हुक्मरान सुन्नी मुस्लिम हैं। अमेरिकी गठबंधन के ऐलान के बाद बहरीन में आम लोग विरोध कर सकते हैं। अगर ऐसा हुआ तो किंग रोकने की कोशिश करेंगे। इससे शिया बनाम सुन्नी करने में आसानी हो जाएगी, क्योंकि पश्चिम की सबसे बड़ी चिंता ईरान सऊदी समझौता है, जिसकी वजह से शिया सुन्नी तालमेल मजबूत हुआ है। अगर यह टूट जाए तो पश्चिम फिर अपने एजेंडे में कामयाब हो जाएगा। पश्चिम हमेशा मिडिल ईस्ट को शिया बनाम सुन्नी में बांटे रखना चाहता है, इसीलिए जीसीसी को हमेशा यह समझाने की कोशिश करता है कि साझा दुश्मन ईरान है। इससे सऊदी एंड कंपनी को अपने पाले में बनाए रखना उनके लिए आसान हो जाएगा।
في القوات البحرية. أيضا.
अमेरिकी ब्लूमबर्ग एजेंसी के मुताबिक एकलौता अरब देश जो यमन में हौथिस के खिलाफ सैन्य कार्रवाई करने के लिए अमेरिका पर दबाव बना रहा है, वह ओमान के तट पर अमीरात का राज्य है। काफी हद तक यह कायर राज्य अपने सभी अरब पड़ोसियों की तबाही चाहता है। लीबिया, सूडान, इराक, सीरिया, यमन और गाजा में आपने जो किया उसके बाद आप और ज़्यादा तबाही और खून चाहते हैं। कल सोमवार को यूरोपीय आयोग ने अमेरिकी अरबपति एलोन मस्क के मिल्कियत वाली एक्स कंपनी की आधिकारिक जांच शुरू करने का ऐलान किया है। यूरोप का मानना है कि ट्रांसपेरेंसी, कंटेंट ओवरसाइट और डेटा तक पहुंच की गोपनीयता से संबंधित यूरोपीय सेवा कानून का उल्लंघन किया जा रहा है। आधिकारिक कार्रवाई ऑपरेशन अलक्सा फ्लड के बाद प्रारंभिक जांच के बाद हुई, जिसके दौरान यूरोपीय आयोग ने माना कि मंच हमास सपोर्ट मटेरियल के प्रसार में योगदान देता है और इलीगल कंटेंट के प्रसारण से निपटने और स्वतंत्रता प्रदान करने की प्रतिबद्धता का उल्लंघन करता है। आप देख रहे हैं social democratic news S D twenty four.